चरेवती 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 नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने जिस चरेवती की बात कर रहा हूँ जी हाँ चरेवती अर्थाथ चलते रहना यह संदेश है स्री आनंद पुरसाद अगरवाल जी का और इस संदेश को उन्होंने अपनी आत्म कथा चरेवती में संपोर्ण रूप से वर्णन किया है यह अप उस तक उनके बच्पन से लेकर जन्म से लेकर के अब तक के जीवन का एक सार है इस सार में सिर्फ उन्होंने अपने बारे में ही नहीं लिखा है बलकि अपनी सफलताओं के बारे में लिखा है अपनी उपलब्धियों के बारे में बताया है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्रकार की उपलब्धियों के पीछे उनके प्रेणडा श्रोत कौन रहे हैं और उन्हें प्रेणडा कैसे मिलती है उनके इस जीवनी को पढ़ करके हम स्वयंग प्रेरित होंगे और जीवन में आने वाली घटनाओं और emotional breakdowns यानि कि समवेदनाओं से जब भी हमारा साक्षातकार होता है उन सबसे कैसे निप्टें और जीवन को कैसे आगे बढ़ाएं जीवन को आगे बढ़ाते हुए हम समाज के लिए कैसे उपयोगी बने कैसे मित्र बनाएं यह सारी जानकारी उनके इस बांगला पुस्तक में है यह पुस्तक पहली बार ढाका से परकाशित हुई थी आज से दो बर्स पहले बांगला में होने के बाद दोस्तों यह पुस्तक उन्होंने बांगला में लिखी थी और उनके मित्र है स्री बबलुदास गुप्त जी बबलुदास जी ने हमारे टीम से संपर्क किया उनकी यह इच्छा थी कि आनन्द प्रसाद जी को एक सर्प्राइज देंगे इस पुस्तक का हिंदी में अन्वाद करके हमने उनके इस चैलेंज को लिया चुकि हम सब हिंदी भासी हैं और बंगल में रह रहे हैं इसलिए थोड़ी बहुत बांगला भी जानते हैं मैंने उनके पुस्तक को कई बार पढ़ा चुकि एक भासा से दूसरी भासा में जब हम अन्वाद करते हैं तो एक भासा के सार को या एक भासा के फ्लेवर को रखते हुए दूसरी भासा के फ्लेवर में दूसरी भासा के अनुरूप उसे उतारना होता है हमारी टीम में मैं बिने कुमार शुक्ल मैंने उस पुस्तक का अनुवाद किया हमारी अंटी जी स्री मती माला वर्मा जी ने बाद में उस पुस्तक का संपादन किया भूसन प्रकाशन यानि कि बबलू जी बबलू जी का असली नाम है ब्रज भूसन तो ब्रज भूशन ने इसके प्रकाशन का काम किया और स्री नंदलाज साव जी ने इसका कंपोजिंग किया इडिटिंग किया इस तरह से हमने छोटी सी टीम को लेकर के शुरुआत किया था और यह कह सकते हैं कि आनंद परसाद जी के प्रेणा से ही हमने यह किया उनकी पुस्तक की प्रेणा से हमने जो ही पाया उसको चैलेंज की रूप में लिया और पूरा किया कल बीते कल नौ तारीक को इस पुस्तक का लोकारपन हुआ बंगला पुस्तक का हिंदी अनुवाद का और इस लोकारपन में हमारी पूरी टीम थी चुकि आनन्द प्रसाद जी बंगला मीडियम से पढ़ें और उनकी हिंदी बोली बहुत अच्छी है पर हिंदी पढ़ने की गती थोड़ी धीमी है पर हमने उनसे निवेदन किया था कि वे अपने पुस्तक की कुछ पंक्तियां प योग सुत्र द्यार को हुथा है यह सुत्र बहुत लेक्षियों है वीच वीच में अधाल लगता है मानूं अनिक अशंबब की चीज अशंबब की बीच एक शंबब